गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिस्टर फैसू की लाइफ इस्टैल एंड बायोग्राफिक के बारे में इसमें मैं आपको मिस्टर फैसू के रियल लाइफ से जुड़ी हर बाद शेयर करने वाला हूँ जैसे इनकी गर्फरेंड, इंकम, हाउस, कार, कलिक्शन, करियर, एज, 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 कॉलिफिकेशन, फैमली, एंड मिस्टर फैसू एक महीने का कितना रुपए कमाते हैं और इनकी नेटवर्ट कितनी हैं 2023 में वो भी जान लेंगे तो चलिए शुरू करते हैं फर्ष्ट अफॉल आप ये जान लो मिस्टर फैसू का रियल नेम क्या है देखो गाइस, मिस्टर फैसू ने खुद एक इंटर्वियू में कहा है कि उनका रियल नेम फैसल से एक मुदस्सिर है और ये इनका नीक नेम मिस्टर फैसू है जो के ये नाम एक ब्रैंड बन चुका है आज के समय में मिस्टर फैसू प्रोफेशन से एक सोशल मीडिया इंफ्लोएंसर एंड मोडल है और ये टिक टॉक से फेमस हुए लेकिन ये इतना आसान भी नहीं हुआ था इन्होंने बहुत इस्टगल की है कैसे यहां तक पहुचे मिस्टर फैसू आगे वीडियो में आप जान जाओंगे मिस्टर फैसू का जुनम 5 अक्तोबर 1994 को धारावी मुंबई में हुआ था और इनकी एज ऐस अफ 2023 के अकॉर्डिंग 28 यर्स के ये हो चुके है उनके परिवार में माता पिता के इलावा दो बेहन है मिस्टर फैसू ने कभी अपने परिवार के नामों को हैलाइट नहीं किया है लेकिन उनके इस्टगराम से पता चलता है कि वो अपने माबाप से बहुत करीब रहते है मिस्टर फैसु नेशनल लीडिस से इंडियन है और रिलीजन इनका इसलाम है अगर बात करें इजुकेशन कॉलिफेक्शन की तो मैं आपको बता दू फैसल सेग मिस्टर फैसु ने अपनी स्कूल की पढ़ाई मुंबई के IES New English में बांदरा से कम्पलिट की और ग्रेजुशन की पढ़ाई के लिए रिज्वी कॉलेश अफ आर्ट साइंस इन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई कम्पलिट की वो सब तो ठीक है मैं आपको मिस्टर फैसु की गल्फरेंड इंकम कार कलेक्शन के बारे में बताता हूं लेकिन उससे पहले हम मिस्टर फैसु के करियर के बारे में शौट में जान लेते हैं फैसल से को बच्पन से एक्टिंग और डांसिंग का शौक था उनके चार खास दोस्ते जिनके साथ मस्ती करना घूमना पसंद था उनको उस समय टिक टॉक खूब जोरो से चल रहा था एक दिन दोस्तों ने उनको सुझा दिया कि वो टिक टॉक पर वीडियो बनाई और फिर क्या फैसल ने टिक टॉक पर वीडियो बनाना शुरू कर दिया था उनके वीडियो पहले तो नहीं चल रहे थे ना वाइरल हो रहे थे वो एक दिन में 10 वीडियो बनाया करते थे उनके वीडियो धीरे धीरे वाइरल होने लगे और वो पापुलर होने लगे और उनके फैंस बढ़ने लगे उस समय उनके टिक टॉक पर 31.5 मिलियन फॉलवर्स हो गे थे और उन्हें मेजिक वीडियो भी मिलने लगे थे और उनके फैन फॉलिंग पर कोई खास असर नहीं पड़ा था टिक टॉक बैन होने के बाद पैसल सेख ने इंस्टाग्राम पर फोकस किया और वहां पर उन्होंने अपने नाम को एक ऐसा ब्रैंड बनाया और वहां पर फिर खतरों के खिलाडी में भी गए और आज मिश्टर फैसू इंस्टाग्राम हो या हर सोशल मिडिया प्लैट्पॉर्म पर इतने जादा पापुलर है इनके लाकों और करोडों फैन्स है और आज मिश्टर फैसू इतने जादा फेमास हो चुके है कि उन्हें किसी भी तरह के इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है उनकी गल्फरेंड की बात करे तो साइर सी बात है मिश्टर फैसू की गल्फरेंड जन्नत जबहर है लेकिन ये कंफर्म भी नहीं है ये हम भी नहीं जानते हैं अब जान लेते हैं मिश्टर फैसू के कार कलेक्शन इंकम नेटवर के बारे में तो मिश्टर फैसु के पास कार्स में है एक रैंज रूबर कार जिसकी प्राइस है वन करोड तक जो काफी एक्सपेंस्वें लग्जरी कार्स है यह और इनकी नेटवर्ट 2023 के अकॉर्डिंग टू मिलियन यूज डॉलर हो चुकी है जो इंडियन रूपीज में 16 क प्रोड रूपे की नेटवर्ट है और मिश्टर फैसु एक महिने का 20 से 25 लाक रूपे कमा लेते हैं आराम से और भी जादा कमाते हैं क्यूंके स्पॉंसर सीब भी करते हैं तो आई होप के दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए काफी इंफॉर्मेटिव ही होंगी अगर आप भी मिश्टर फैसु के फैन्स हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकोन ब्रेश जरूर कर दे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में लव यू बाइ